नमस्ते किसान भाइयों, KHANDESH GOAT FARM ये अपने यूट्यूब चैनल पर सभी किसान भाइयों का स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग कमेंट में जो जो सवाल पूछे गए हैं उनके बारे में यहाँ पर बात करेंगे, उनके जवाब देंगे। तो यहाँ पर एक किसान भाई ने पूछा है कि भाई हम लोग क्रॉस ब्रीड अच्छी रख रख सकना अच्छा है या प्योर ब्रीड अच्छा रखते हैं। जैसे कि वो कह रहा है कि भाई गुजरी दिखती अच्छी है तो ये क्रॉस ब्रीड है। सबसे पहले तो मैं बता दूँ, गुजरी ये प्योर ब्रीड है और ये एक कलर कोड में टाइप है सिरोही का। सिरोही अलग अलग कलर्स में आती है तो उसके कलर के हिसाब से अलग अलग नाम है। स्पॉटेड सिरोही जो धब्बे वाली सिरोही होती है, जो सबको पता है कि इसको सिरोही बोलते हैं। दूसरी होती है गुजरी सिरोही, जिन सिरोही बकरियों के मुंह पे और अगले पैरों पे सफ़ेद धब्बा होता है, सफ़ेद रंग होता है, इन बकरियों को गुजरी बकरियां कहते हैं। और जो सिरोही बकरी पूरी तरह से ब्राउन आती है उनको परबतसार सिरोही बोलते हैं। तो ये कुछ क्रॉस ब्रीड नहीं है, ये प्योर ब्रीड है। और किसान भाइयों ने सबसे ज़रूरी बात तो ये है कि प्योर ब्रीडिंग ही करना चाहिए, क्योंकि प्योर ब्रीडिंग अपने बकरियों के जो फार्मिंग है उसका भविष्य है। और प्योर ब्रीडिंग में हम लोग जो हमारी नेचुरल जो भी कुछ नस्लें हैं उनको अच्छी तरह से पाल पोस कर प्योरिटी में मेंटेन करने की एक कोशिश है। इसलिए प्योर ब्रीडिंग ज़्यादा ज़रूरी है। और प्योर ब्रीडिंग में पैसा भी ज़्यादा मिलता है। जैसे कि देख लो आप, आप जब भी कोई किसान बकरी लेने आता है अपने पास में या अपन कहीं जाते हैं तो हम लोग प्योर ब्रीड माल खरीदते हैं, हम लोग क्रॉस ब्रीड जानवर नहीं खरीदते। तो प्योर ब्रीड जब भी हम लोग किसी किसान भाई के यहाँ से खरीदते हैं तो उनके जो रेट होते हैं, जो क्रॉस ब्रीड जानवर होते हैं उनसे ज़्यादा होते हैं। इसका मतलब क्या है, अगर हम लोग प्योर ब्रीडिंग करें तो हमारी जो नस्लें हैं उनको तो हम संभालेंगे ही, उनको तो हम लोग प्रॉपर तरीके से रखेंगे, साथ ही साथ हमें अच्छा मुनाफा भी होगा क्योंकि उनके बाज़ार में दाम ज़्यादा अच्छे। इसलिए प्योर ब्रीडिंग में ही काम कीजिए, कोई भी नस्ल संभालिए पर अपने को वो प्योर ब्रीड में ही काम करना है। दूसरा सवाल किसान भाई पूछ रहे कि भाई हम लोग सात सौ, आठ सौ, हज़ार किलोमीटर से कोई जानवर खरीद के लाते हैं और इतनी दूरी से लाने के बाद उनको पाल पोस के उनकी परवरिश कर सकते हैं क्या? तो जनरली आजकल जो ट्रेंड है, जो कि राजस्थान से बकरी आती है महाराष्ट्र में या साउथ इंडिया में, या राजस्थान से ऊपर बकरी जाती है उत्तर भारत में, तो ये दूरी लगभग 700-800 किलोमीटर हो जाती है।
बहुत सारे जानवर जो महाराष्ट्र से जाते साउथ इंडिया में चार सात सौ, आठ सौ किलोमीटर जाते। तो जब भी हम लोग इतने दूरी से जानवर लाते हैं और जब भी हम लोग उनके नेचुरल माहौल से अलग किसी दूसरे इन्वायरमेंट में, दूसरे किसी अलग माहौल में उनको रखते तो जनरली जानवर बीमार होते हैं। और इतनी बड़ी जब दूरी से जानवर लाए जाते हैं, जो कि घंटों घंटों मतलब चौबीस चौबीस घंटे जब वो गाड़ी में ट्रैवल्स करते तो थकावट के कारण जानवर बीमार होते हैं कभी कभी गाड़ी में उनकी मौत भी हो जाती है, दब जाते हैं जानवर। तो ये सारी दिक्कतें आती हैं। पर हमने अभी एक वीडियो बनाया कि भाई जानवरों को ट्रांसपोर्टेशन करते समय हम लोग किस तरह से उनकी आ, मतलब सुविधाएँ करें या किस तरह से उनकी संभालें उनको आ, क्या दवा दे तो अगर उस तरीके से लाते हैं तो आपको दिक्कत कम आएगी। फिर भी हमारा तो यही मानना है कि आप लोकल जानवर खरीदिए। महाराष्ट्र में लोग राजस्थान से सिरोही लाते हैं तो राजस्थान में सिरोही सस्ता मिलता है, महाराष्ट्र में बहुत महंगा मिलता है। पर यहाँ पर जब भी हम लोग बहुत दूरी से जानवर लाते हैं तो यहाँ पर जानवर आते बीमार होते हैं, उनका वज़न कम हो जाता है, कुछ जानवर मर जाते हैं। तो इन सभी बातों का अगर हम लोग हिसाब लगाते हैं तो हमने ये देखा है कि महाराष्ट्र से जो भी यहाँ पर पले बड़े जानवर हैं, जो कि कोई किसान भाई अपने लोकल लेवल पे जन्म देता है जानवरों को और उनको पालता है तो ये अगर महंगे भी लेने पड़ते हैं तो ये आपको अच्छे हैं, इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी और उनको आप बहुत अच्छी तरीके से संभाल सकते हैं। तो ज़्यादा दूरी से जानवर मत लाइए, अगर आपको लाना ही है तो हमारा वो वीडियो देख लीजिए, जिससे कि आपको अच्छी खासी सहायता हो जाएगी। अगला सवाल जो कि चारे के बारे में है, बकरियों के चारे के बारे में, तो इनमें पूछा है कि भाई कौन सी वैरायटी जो है वो बेस्ट है गोट, शीप और काऊ के लिए। तो सबसे पहले तो हमने आगे पहले इससे पहले भी बहुत सारे वीडियो बनाए, उसमें हमने ये बात कही है कि भाई बकरियों के शीप के जो चारे है वो अलग है और गाय भैंस के जो चारे अलग है। जैसे कि प्रोडक्ट के हिसाब से बकरी से और शीप से हमें मांस चाहिए, मीट के लिए हम लोग ज़्यादातर इनको पालते हैं और गाय या भैंस हम लोग दूध के लिए पालते हैं। तो दोनों का जो प्रोडक्ट है वो अलग अलग है, इस हिसाब से इन दोनों के लिए अलग अलग चारे रहेंगे। नेपियर वैरायटीज़ तो बहुत सारी है, जैसे महाराष्ट्र में फुले जयवंत, फुले यशवंत, एन एच सिक्स, उसके बाद में कुछ आए C O F S twenty nine, C O F S thirty one, उसके बाद में सी ओ थ्री आया, सी ओ फोर आया, सुपर नेपियर आया, तो इंडोनेशियन डार्क नेपियर, बहुत सारी वैरायटीज़ आई है। तो हम लोग बकरियों के लिए ऐसे चारे रखना चाहेंगे, मैं स्पेशली बकरियों के बारे में बताऊँ कि उनके अंदर पानी की मात्रा कम है उन चारों के अंदर, मतलब उसके अंदर ड्राई मैटर ज़्यादा है। अगर हम लोग चारा कोई भी कटवा के सुखा के रखते हैं तो जो उसका आ, मतलब जब वो हरा था तब से लेके तो जो सूख जाएगा, इसमें ज़्यादा मतलब वेट लॉस नहीं होना चाहिए, वज़न कम नहीं होना चाहिए, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा सूखा भाग उसके अंदर रहना चाहिए।
तो बकरियों के लिए हम लोग अभी जो वैरायटी लाई है सुपर नेपियर करके, ये एक बढ़िया वैरायटी है, पर इसके अंदर पानी की मात्रा ज़्यादा होती है। तो इससे भी अगर C O F S thirty one ये वैरायटी है, ये बहुत पतला होता है, स्टीप उसका स्टेम होता है, मतलब जो उसका जो उस, उसके अंदर पानी की मात्रा कम है सुपर नेपियर से, तो मेरे हिसाब से वो वैरायटी ज़्यादा अच्छी है। और प्रोटीन के हिसाब से अगर देखा जाए तो अभी जो लेटेस्ट वैरायटी सुपर नेपियर, ये बढ़िया वैरायटी है। वैसे ये सुपर नेपियर गाय और भैंस के लिए भी अपन दे सकते हैं, और बकरियों के लिए C O F S thirty one या फिर सुपर नेपियर, ये दोनों वैरायटी इस्तेमाल कर सकते हैं। अभी एक और वैरायटी आई है जो कि है जो इंडोनेशियन डार्क नेपियर के हिसाब से, इसके अंदर क्या होती है, हाइट कम होती है, ऊपर इसमें पत्तों की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है, जो कि मतलब सॉफ्ट बकरियों के हिसाब से सूटेबल कही जाती है। तो एक वैरायटी भी है। अभी ये इंडोनेशियन डार्क वैरायटी भारत के अंदर अलग-अलग प्रांत में अलग-अलग नामों से बेची जाती है, तो थोड़ा आप लोग आपके लोकल लेवल पे इसके बारे में देख लीजिए या नेट पे सर्च कर लीजिए, आपको इसकी डिटेल जानकारी मिल जाएगी किसान भाइयों।